गुड मर्निंग विद्ध्यार्थी मित्रों वुँ रचना बेन पटे शान्ती निकेतान शिक्षन संकुलने यूटूब चैनल मा आपनो हाट दीख स्वागत करूछु मित्रों आजे अपने धूरण अग्यार गुज्राती मा चैप्टर पंदर मारा फडी ना जाडवा बे काविया छे मित्रों एना कवी छे देवजी रामजी मोडा एले देवजी रामजी मोडा छे नुँ आखु नाम एमनो जन्म थयो छे 85913 अने अवसान छे 21199 ने सत्याशी अई या मित्रों आपड़ी देवजी रामजी मोडा नो परिचे आपड़ी पेला मेलाविये तो कवी देवजी रामजी मोडा सीरीस नो जन्म पोरबंदर मा थयो हतो इस विशान 1913 मा मैट्रिक थया इस विशान 1916 चुम्माली मा मुंबई युनिवर्शिटी साथे सल्लंगन डिज्जे सिंग कोलेज माथी एमेनी उपाधी प्राप्त करी इलके एमेनी पदवी प्राप्त करी अमने इस विशान 1918 मा वतन पोरबंदर आवया अने नवी शाळा नव युग विद्याले मा आचार्य थया इस विशान 1923 मा स्रेष्ट शिक्षक नो राष्टिय एवोड प्राप्त करी इस विशान 1923 सुधी मा शिक्षान छेतरे लाबो समय सेवा आपी ए संस्ता माथी ज निवरूत थया प्रयान, स्रद्डा, आरत, अनिंद्रा, वनस्री, राधिका, सिल्पा, अम्रूता, वगेरे एमना कावे संग्र हो छे प्रक्रुती प्रेम, सामाजिक औसमान्ता, अंगेनी व्यथा, देश प्रेम जिवा भावो एमना कावे मो निरूपन पाम्या छे तल पदी सरल सहज भाषा मा एमना कावे नी भावा व्यक्ती नोध पात्र छे हवी मित्रों, आपने जे कावे बणवानु छे, एना विशे थोडु गणू द्माहिती मिलवी लेए के आ गितमा कवी, बेव रुक्षो वच्चे नो वार्तालाप कलपे छे के बेव रुक्षो पोतानो वार्तालाप केविरिती करे छे, एनो कलपे छे, कलपना करे छे ये कवी काव्य नायकना फढ़िया मा उगेला बे जाडवा मनू एक दूरना जवाई छे छे जंगल मा रेदला पोताना भाई भांडो साथे बाकीनो जीवन जीवा जंके छे अहीं हवे एने एकलू लागे छे, बीजाव रुक्षो नो जवाब सरस्चे जंगल मा जीव वो जोखम छे, कठियारो क्यारे कुहाडी थी कापी नाके नके नहीं अहीं सुरक्षित छे, वड़ी जे व्यक्तिये पोताने उचेर्या, मोटा कर्या, हवे फळ अने चायो अपवानो समय थयो, त्यारे एने छोडीने जतु रहवू योग्य नथी बिजु व्रुक्ष्तों अहीं जु रोकाईने पोताने उचेर्या नानने अन्द सुधी उप्योगी थवाने भावना सेवतु तेना चुलानों बलतन थवापन तैयार छे उपकाननों बडलों उपकार्थी आपवानी भावनानों संकेत करतु आ गीत व्रुक्ष्नी उदार तानों तो परिचे करावेट छे जीवन्त परियंत अने नुद्त्यु पछी पन बीजाने उप्योगी थवानों मान्वी ने बोध पन आपे छे मानल जीवन्नी सार्थकता अन्यने उप्योगी थवामा छे ए वात कविये बेव रुक्षोना रुपक द्वारा समझावी छे मित्रों एयं बेव रुक्षोना उदारन द्वारा आपनने गणुबदु कही जाये छे मित्रों तो हवे आपणे आ फड़ी ना मारा फड़ी ना जाडवा बे ए घीत आपणे हवे जोईश्यों के मारा फड़ी ना जाडवा बे हता करता एक दी वातों सुके छे के मारा फड़ी आमा बे जाडवा हता कविके छे अने एक दिवस बनने वातों करता आता एक कहे हद थाय हवे नहीं भांडू विजोग खमातों के बे जड़वा जयरे वाच्चीत करे छे त्यारे हवे एने थाय छे एक कहे छे के हद थाय छे अवे तो के बहुत हयो एम के हवे स्वजनों वियोग आपने सहन थतों नथी के भांडर रड़ा यले के भाईनों विजोग छे आपने सहन थतों नथी चालने आईथी चालता थाये एमा एक व्रुक्ष कहे छे के आपने स्वजनों वियोग छे ए सहन थतों नथी तो के चालने अपणे एइआ थी चालता थाएए याती जता रहे है आगा आगा वन्माए जाए है और दौर-दौर वन्माँ जाएए आपड़े जो मित्रो अईयां बेव जाडवा वच्चे जे वादचीत थाई छे एक कवी नी कलपना छे कि जो बेव रुक्षो केवी वात करे छे कि फड़ी ना जाडवा केमना फड़ीया मां छे अने केछे एक के हवे तो स्वजन उनों वियोग न थी अपने सहन थतो त्यारे केछे के चालने अपड़े अईयां थी दूर जता रही है एपण आगा जंगल मा जता रही है एमके बीजु कहे एमाई जीवनु जोखम नित आवे कठियारा बीजु जाडव एनी साथे कहे छे कि अमा जीवनू जोखम छे आपणे दूर वनमा जैसुतों त्यांतो रोज कथियारा आवे छे आवी ओचिन्ताना चलवे आपणाा पर कुहाडा ना ग्मारा के आपनने ओचिंता आवे औने आपना पर कुहाडाना घा करे एमके औने आपनने मारी नाखे जो के मर्वू कोई नौ ताले तो ए ए मर्वू शिद अकाले के ए मर्वू मृत्युने कोई ताली शक्तु नथी परंतु तो पन अकारे शामाटे मरों जोहे के ओचिन्तानो शुकर्वा मरों जोहें आपणे पैलू कहे अही दन खुटे तो पाची न खुटे रात बिजू झाडू पैलू झाडू जे कहे छे के आपणी दूर दूर जईये ए कहे छे, कही दिवस पूरो थाय तो पाची रात केमे पूरी थती नथी के एंग्या, दिवस जाय छे तो रात नथी जती, आने रात जाय छे तो दिवस नथी जतो, अही अटूलू एकलू लागे, तही तो आपनी नाध, क्या एंग्या तो आपने एकल वायू लागे छे, अ त्यां तो आपनी नात भहियों छे, आपनी जातना रही छे एमके त्यां, चालने आपने चालता थाए, आगा आगा वन्मा जाए, के चालने आपने याधी जता रही एमके, अने दूर दूर वन्मा जाईने रही त्यां जाई एमके, त्यारे बिजू कहे छे, जेने जात गसी आपने ज़ड पाया कि जेने पोतानी जात गसी दीदीचे खुब महनत करी छे आपने जड सिंचिया छे उचेराची आपने मोटा करिया छे एमने क्यारे आपसू आपना फड ने आपनी च्छाया छे M ने क्यारे आपीशू अने आपनने जतारेवानी तु वाद करे छेम के हुँतो कहुँ आही रोकाई जाए एनना चुला मा इंधना थाए बिजुक्सु कहे छे के हुँतो M कहुँ छो के आही आपने रोकाई जाए एनना चुला मा इंधन थाए आपने बतन तरीके काम्मा आविए ए पन आपना माटे ओचू छे के आपने हम्मेश्या उपकार नों बदलो उपकार थी आपवो जोए ए ए आही आपने सुच्वे छे म अने के छे के मारा फड़ीना जाडवा बे एननों आपने आखो भावार्थ जोईए तो के छे के बे जाडवा वच्चे नों वार्ताला पहिया कविये मुक्यों छे एक जाडवा के छे के दूर दूर जंगल मा चाले जवानी वाद करे छे एना थी वियोक समह सहन थतो नती स्वजानों अने एकलवायू लागे छे एनो दिवस्तो गम्मे तेम पुरो थाय छे परन्तु रात जती नथी त्यारे बिजु जाडवा एने समझावे छे के जंगल जिवु आपने जोखम छे ओचिन ताना त्यां कठेयारा आवे अने एम ना पर गुहाडाना घा करे से आपने त्यां सुरक्षित नथी अही आपनने जने उचेर्या चे जने मोठा करिया चे जने आपनी पाचन मेहनत करी से एने आपने फल औने छाया आपीशु एम के प्योग थाईए आ गितमा कवी छे ए बेह जडवानों वार्तालाप द्वरा उपकार नो बडलो उपकार थी जी वाडवानी भावना रजु करे छे अने त्या आपने ए सुचवे छे मित्रों एटले हम्मेश्या ज्यारे कोई आपणी उपकार करे होई तो क्यारे पणे अपक पुकमा लखवाना चे अवे नीचे स्वाध्याय है अपिळोचे कि स्वाध्याय म आपड़े एक एक प्रष्नमा वाक्के मा उत्तर जोईै कि फढ़ी जाडवा क्या जवाने वाद करे छे तो दूर दूर जंगल मा जवानी वाद करे छे जंगल मा जाडवाने शामाटे जोखाम अनुभवाई छे त्या जेने अमने जोखाम शानुभवाई छे कारण के कहे छे त्या जेने के जंगल मा ओचिनताना कठियारा आवे अने जाडवा पर कोहाडाना गा करे आथी जंगल मा जाडवाने जोखम अनुभवाई छे रुक्षो ने पोताना फळ अने चायो कने आपवा छे तो रुक्षो ने पोताना फळ अने चायो पोताने खुब महने थी जे जल सिंची ने उचेन नाने पोते आपवा छे काव्यने अंतेव रुक्षो द्वारा कई सुन्धर भावन व्यक्त थैीछे तो काव्यने द्वारा यहमा सुन्धर भावना व्यक्त थैीछे के मानव जिवन नी जे सार्थक्ता छे एन्यने उप्योगी थवामा छे हवे नीचे मित्रो 2 मुद्दासर उत्तरों छे ए तमारे जाते लखवाना छे पछी नीचे एक पण मुद्दासर आपेलो छे मारा फड़ी ना जाडवा बे एनो पूरे पूरो काव्यानो जे में भावार्थ तमने मद्देवर्ती विचार जे समझावयो छे ए तमारे लखवानो छे तो मुद्दासर आजी आपणे मारा फड़ी ना जाडवा बे ए रुक्षो विच्छी नीजे वात करी ए तमारे पूरे पूरी दियान आपवानी छे अने याद राखवानी छे, एनो स्वाध्याइपन लखवानों छे, हवे आपणे एना पछी नेक्स्ट वीडियो मा मलेशु, त्यां सुदी नमस्कार